अश्विन जी मैं अब चुकी बहुत कम इंटर्विव ऐसे दिल से हुए है जिसमें कोई मतलब इंटर्विन इंटरनेट ने भी महरबानी की हो कि कोई व्यवधान ना पैदा किया हो जहां सवाल जवाब बहुत आराम से हो रहे हो और यह परंपरा से अलग हटके भी होता इस पर कभी हम फिर एक बार लंबी बातचीत करेंगे लेकिन कहीं अगर कुछ मुझसे रह गया हो जो आपको लगता है कि आपको बताना चाहिए इस इंटर्विव में तो मन्चब आपका है आप ज़रूर बताईए ऐसा शायद आपसे तो सवाल कोई रह नहीं गया पर कुछ बाते मैं कहना चाहूंगा जहां पर भी मुझे यह अवसर प्राप्त होता है तो मैं कुछ बाते जितना भी हो सके अगर किसी ने मान लिया या कोई उल्टा भी कह सकता है कि तुम होते को नहीं मुझे बताने वाले पर फिर भी मैं कहूंगा की यह मेरे अपने स्टूडेंट्स को मैं काफी बताता हूं यह चीज़ें मैं फिलोसोफीकल ही ज्यादा बताता हूं मैं मियूजिकली बहुत कम सिखाता हूं गोगि उनको फिलोसोफी और उनके थौट प्रोसेस जो लाइफ जीवन चरिया जो जी को कहते हैं कि मैं जिसको बहुत दिल से पालता हूं उनमें से सबसे पहला ये कि ये जो हमारा जीवन है ये एक ही जीवन हमें पता होने वाला है और इस जीवन में ये पल जो है ये एक ही बार आने वाला है इस पल को वापस आप जी नहीं सकते हैं ऐसा दुसरा पल आप जी सकत और यह भी नहीं कि हमें पता नहीं है हमारी एक्सपारीडेट कब है सब का आना यह भी निश्चित है तो जितना हो सके हर पल को वैसे जीएं जो आप चाहते हैं जीना वो अभी जी लो यह बहुत अच्छी खुदसुरत बात मैंने एक किताब है रिच डाट पूर डाट की उसमें उसने लिखा है कि इप वांट टो बिकम अरिच मैंड अगर आप अमीर बनना चाहते हैं तो अमीरों की तरह जीना शुरू क की तरह बना लिए क्योंकि आपको अमीर बनना है यदि आपको आइडल आपके आदर्श हैं जिन की तरह आपको बनना है आप उनकी तरह रहना शुरू कर दीजिक्ए उसके लिए वह अलग से कोई महुरत नहीं आने वाला कोई ऐसा दिन आप चुननी सकते कि इस दिन के रचे हैं तो अपने बच्चों में वह संस्कार दीजिए जो आप में हैं या आप में शायद उसकी कमी है तो उस चीज को पहचान कर वह आपका करतव यह है और हर पल को जीना बहुत जरूरी है यह जब से मैंने शुरू किया है काश मुझे पहले पता होता पर जब से मैंने इ आज से 5 साल पहले हैं मैं जहां पर भी था उसका आज मेरी मेरे जिन्दीगे किया मॉल है क्या माइन हैं उस चीज़ के नहीं है मैं यकीन की साथ क्या सकता हूं यह चीज़ तो फिर आज जो आपके साथ हो रहा है अच्छा या बुरा जो भी इस चीज़ का आज से पांच साल बात कोई माइने नहीं होने वाला पांच साल का अगड़ा में इसलिए रखता हूं कि वह टाइम फ्रेम है जहां पर इनसान बहुत बदलता है अगर वही चीज़ है तो कल जो खाया मैंने उस चीज़ का आज कोई मतलब नहीं बनता आज मैं जो खाने वाला हो यह इसका कल पर कोई असर नहीं होने वाला तो अग मेरे लिए इतना ज्यादा मेरे स्पिरिच्वल ग्रोथ में इतना मुझे काम आया है वो चीज और वे तुकी चीज़ों के लिए समय नहीं बचता भी मेरे पास इसके लिए समय नहीं है यह करना ज्यादा जरूरी है तो यही करना है इसका इसका मज़ा आ रहा है इसका पागलपन है तो यहीं करना है जो जो भी हो उस चीज़ को आपको नाप तोलने की जो उसकी जो उसके संसकार जो है आपके शायद माबाब ने दिये होंगे या आपके मित्रों में आपने पाया होगा या आपके आदर्शों में आपने देखा होगा उस चीज़ को नापने तोलने की आपमें काबलेत जरूर है हमें हम खुद रोकते हैं किसी भी चीज से हम स्वय हम खुद को वंचित करते हैं और कोई नहीं करता आप किसी और को ब्लेम नहीं कर सकते कि इसकी वैसे हो गया या वैसे हो गया इसलिए यह हो गया कोविड हो गया इसलिए मैंने वो नहीं कर पाया या मेरी नौकरी छुट ही है दो वक्त की रोटी चाहिए बस सिर्फ उसमें भी एक वक्त की रोटी से इंसान जिन्दार जरूर रह सकता है वाकि सारा कुछ वांट्स है जो हमने पैदा करी जरूरत हैं हम ने पैदा करके रखी हुए कि इतने सारे के लायगिजू में कहते हैं पंगे पाल रखे हैं मैंने तो पंगे पाल ऑर वही करो जो आपके मन में आयए यह कोशिश करके देखिए दो तीन चीज़ों में आप जड़ा अपलाई करके देखिएगा अगर जस्ट फॉफान आपको एक नई जिन्दगी दिखाई देगी यह मुझे कोविट के टाइम से ज्यादा पता चला है कि जीवन बहुत ज्यादा अमूलिय है और उसे बेतुकी चीज़ों में मुझे वह बरबाद नहीं करना है अगर मुझे करना है कोई चीज तो मैं कर जाता हूं इसी वजह से मैं फिल्मेकिंग सीखा मैंने अभी खुद सीख के कोविट के टाइम पे अपनी वेबसाइट बनाई है अब मैं दो तीन बहुत ही ज्यादा इंट्रेस्ट फील्स के प्रोजेक्स हैं और किसी दिन मैं फिल्म बनाऊंगा मैंने स्क्रिप्टिंग करना सीखा शॉट फिल्म के तीन चार्थ स्क्रिप्ट लिख के रखी वी हैं जिसको भी सुनाया अच्छा लगा उनको तो आई नो प्रोफेशनल से लेके आम आदमी तक जिसको स्क्र लगा है तो मैं किसी दिन फिल्म बनाऊंगा मुझे क्लासिकल और ज्यादा बजाना है और ऐसी ऐसी चीज़ें बजानी है जो जैसे मेरे अभी आज काफी सालों से पर इस समय इस दौरान बहुत ज्यादा मैं प्रेगित हो रहा हूं पंडिक कुमार गंदर जी की गाईकी से पर तो उनकी चीज़ें मुझे बजानी हैं उनकी गाईकी उसमें जो शूटियां लग रही है और वह बेसुरा ना लगे शूटियां लग रही है अवश्य पर जैसे दरबारी में उनके निशाद और धहवत का एक अलग ही लगाव है वो इस दरबारी है दिदद ज्यादा यह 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 आणा यह मैं गाता हूं तो बिस्वरा लगेगा पर आप उनकी गायकी सुनिए आपको दर्बारी एक्तम स्वच्छ नजर आएगा अगर आप उसको और सुक्षमरूप से देखेंगे सुनेंगे तो फिर वो धैवत और निशाद चड़ा ही मिलेगा आपको पर वो जो अप्रोच और उस चीज़ा का असर जो दर्बारी एक यह है वह सभी सही क्याये सहां कि लिखा होगा पर इसका वहा हो ल है तो धन्हों प्रभिष्व प्रोड़ा यह जहाक आए वह अत्याप्द हें किन आउन्यक्राइश blessing सही किया होगा उसके अगेंस तो आगेंस क और उस चीज़ को मुझे पाना है तो मैंने बहुत सारा कुछ कमर्शिल काम अपना बंद कर दिया और मैं इसके पीछे लगा हूँ होपुली आप लोगों के सभी के आशिरवात से वो मुकमल होगा और भगवान की दया होगी उपर से तो फिर शायद जहां तक भी उस काम को ल बता रहा था कि टीवी जनलिस्ट हों 1999 से देश के तमाम चैनलों में नौकरी कर चुका हूँ कई हजार इंटर्विव की होंगे मैंने लेकिन इंटर्विव के जो समय होते हैं नो पता ना चलें तो कहते हैं यही उसकी परिभाशा है कि वो फिर अच्छा इंटर्विव तो आपने rebel कहा तो इक लाइन में बता दूं कि वो तो कहते ते कि मैं घराणों की कुली गिरी नहीं करता हूँ बिलकुल जो यह घराने लेके लोग चलते हैं ना कि मैं तो Алексी फला घराने और मैं तो 니ट फला घराने और वो कहते थे कि राग को एक जगह से मत देखो राप को समय रहता है एक हम लोग बातचीत करेंगे सिर्फ कुमार गंधर감 जी पर ऐस वीचे के लिए तो मेरे पास समय की कंवा मार जाओँगा एक शेट रहा कि हम लोग कुमार जी पर बात करेंगे और कुमार जी के खाने की आदतों से लेकर उनकी उनकी खाने का तरीका उनकी पसंद ना पसंद कैसे वो राग उनकी बातें उनसे तो मतलब आप ये समझे कि ये जो शास्त्री ये संगीत सुनने की तमीज आई थोड़ी बहुत अभी तक वो कुमार जी की दी हुई है क्योंकि हम लोगों ने कई बार होता है न जो बात देखे थोड़ी दर पहले में कह रहा था कि आप आसान चीज सुना कर भी कठिन तक ले जा सकते हैं शुरुवात तो हुई थी उड़ जाएगा हंस अकेला से और शुरुवात तो हुई थी उनकी निर्भय निर्बुन गाउंगा से लेकिन वो बाद में समझ डेवल चीजें है वह बहुत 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 ज्यादा मतलब बहुत बड़ा खजाना है वह जितना डूंड़ो उतना कम चलिए यह तै रहा यह मतलब आपको समय निकालना है लेकिन जो सब्सक्राइबर्स इस इंट्रिव्यू को देख रहे हैं उनसे हम दोनों का यह वाइदा है और बहुत बहुत धंवाहद माफी चाहँगा आपको भाई कह दिया अब encourage का तो आदेख मैक कि कहने से कही मेरे अंदर घंन ना आ तो माह यह कहती थी कि और कितनी सच बात है कि वो जो musical thought process जो उस समय आ रहा है कि किसी artist का सेम राग दो दिन एक जैसा नहीं आता आना नहीं चाहिए अगर सेम आ रहा है तो फिर वो कहीं न कहीं खोट है उसमें नहीं आता इसलिए क्योंकि उस समय जिस दिन अच्छा नहीं आया उस समय उसका जो connection है उसकी एक जो honesty है वो शायद कहीं न कहीं कम है और जिस दिन अच्छा आ रहा है उस दिन ज्यादा honest बनता है honest तभी बन सकता है आदमी जब उससे वो जूट निकाल दे अपने शरीर से अपने यह सिस्टम से और from that point of view हम creation नहीं कर सकते यह मैंने create किया है नहीं हो सकता जिसको यह लगता है शायद वो खुझ से जूट बोल रहा है या शायद उसको पता नहीं है उचीज हम जरिया है विएर a medium of expression किसी और dimension से music हमसे बात करने की कोशिश कर रही है और उसकी उर्जा हम खींच रहे हैं और क उसका जरिया बन जाते हैं हमें चुना जाता है जरिया बनाने के लिए इसलिए आप मेरे personality को नहीं पर मेरे अंदर की शायद उस उर्जा के बहाव को आप नमन कर रहे हैं और उस नमन को मेरे मेरे मेरा भी नमन बट हमारा कुछ नहीं है उसमें और मैं जबवस्ती हमबल बनने की कोशिश नहीं करा है मैं आप यूहीं जो आपके तमाम इंस्ट्रूमेंट है उसमें दो-चार इंस्ट्रूमेंट और जुने कुमार गंधर्व जी आपकी बासुरी में आए टपा आए बस यही फिलाल तो इश्वर से मा गंगा से यही दुआ कर सकते हैं आपके लिए बहुत-बहुत धन्यवाद बहुत धेर सारी शुब कामना है धन्यवाद जी थैंक यूद ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें जरूर बताएं इस वीडियो के कॉमेंट बॉक्स में जाएं और अपनी राये बाद में भी इस वीडियो को देख सकते हैं हम आपको बता दें कि रागगिरी भारतिय शास्त्रिय संगीत के बारे में जागरुकता फैलाने का एक मंच है जो एक रेजिस्टर्ड ट्रस्ट है और 2014 से हम छोटे बच्चों के लिए खास तोर पर ये मुहीम चला रहे हैं जिस